आज हम लोग भारतिय इतिहास का एक बहुत ही महत्पूर्ण टॉपिक डिस्कॉस करने वाले हैं जिसको हम लोग भारत में यूरोपियों के आग्मण के रुप में जानते हैं आज से हम लोग का आध्धुनिक भारत का क्लास जो है प्ररम्भ हो रहा है और इसमें सबसे पहला जो हम लोग अध्याई देखेंगे उसका नाम है भारत में यूरोपियों के आग्मण चुकि ऐसा माना जाता है कि भारत में आधुनिक भारत के अगर बात की जाएगी आधुनिक भारतिय इतिहास की तो आधुनिक भारतिय इतिहास का प्रारंभ जो है वो यूरोपीयों के आने के बाद से ही माना जाता है तो इसको जानने से पहले हम लोग थोड़ा सा विश्व के सापेक्ष में जो घटनाय घटी थी उनके बारे में थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे जब भारत का हम लोग आधुनिक भारत स्टार्ट करेंगे तो उससे पहले जो है हम लोग जो आधुनिक विश्व है उसके साप्यक्ष में जो भी घटनाए घटी थी उन घटनाओं के बारे में थोड़ा सा पहले समझने का प्रयाश करते हैं और उसके बाद में फिर हम लोग भारत में आने का प्रियास करेंगे तो सबसे पहले-पहले हम लोग यह जानेंगे कि एक डेट जैसे की इतिहास में एक डेट जो है वह बहुत ही इंपोर्टेंट है 1453 का इस डेट को हुआ क्या था कि जो पवित्र रोमन समराज्य है जिसको की मतलब कि बैजनतनी समराज्य के रुप में भी जाना जाता था पुर्वी रोमन समराज्य उसकी राजधानी थे जिसको कुस्तन तुनिया कहा जाता था कुस्तन तुनिया तो इस कुस्तुन तुनिया पर तुर्कों का अधिकार हो गया था तुर्कों का अधिकार हुआ 1423 में कुस्तुन तुनिया जो है इस पर तुर्कों का अधिकार हुआ यानि कि जो रोमन समराज्य था रोमन समराज्य का 1423 इस भी में पतन हो गया और रोमन समराज के पतन के पसात जो है यहाँ पर पुनर जागरण की सुरुवात मानी जाती है जब रोमन समराज का पतन हुआ तो चुकि रोमन समराज जो था उसमें पोप का अधिपत्य बहुत जादा था और यहीं से जो कि पोप जो है वो रोड़िवादी विचारधाराओं का समर्थक था और जिसके कारण वहाँ पे लोग जो है मतलब की उनकी सोचने की जो कैपेसिटी थी जो क्रियेटिवीटी थी वो पूरी तरह से बंध हो चुकी थी क्रियेटिवीटी उनमें समाप्थ हो चुकी थी और उस यूग को यानि कि जो 1423 में जो कुस्तुन तुनिया का पतन हुआ इससे पहले का जो इरोपिये इतिहास है उसको हम लोग अंधकार यूग के रुप में जानते हैं और जैसे ही कुस्तुन तुनिया का पतन हुआ और तुर्कों का अधिकार हुआ कुस्तुन तुनिया पे तो यहां से एक और घटना शुरुवात होती है जिसे हम लोग पुनर जागरण के रुप में जानते हैं पुनर जागरण और पुनर जागरण का साब्दिक अर्थ की अगर हम लोग बात करें तो इसका होता है बोधिक जागरुपता अगर पुनर जागरण की बात करें तो इसका मतलब होता है बोधिक जागरुपता यानि कि पुनर जागरण जब हुआ तो पुनर जागरण के बाद में जो यूर यूरोपीय लोगों में तर्क छमता का विकास हुआ, वो किसी भी घटना के पक्ष में या विक्ष में तर्क प्रस्तूत करने के उनमें छमता का विकास हुआ और इसलिए इसको पुनरजागरण के रुप में जाना जाता है। वहां के 1453 सब पहले, चुकि यहां पे विज्ञान और ज्यान विज्ञान का काफी अभाव था, लोगों को जानकारी की कमी थी, जिसके कारण लोग समुद्री या त्राओं से डरते थे। और समुद्री या त्राओं से डरने के कारण, लोग समुद्री में उतरने से परहेज करते थे और समुद्री या त्राओं नहीं करना जाते थे। और यहाँ पर एक बहुत ही इंपोर्टेंट चीज़े जिसको हम लोग जानना जरूरी है, कुस्तुनतुनिया पर जब तुरकों का अधिकार हुआ, तो उससे पहले की अगर बात की जाएगी? तो उससे पहले यहां अरब के मार्ग से यहां से ऐसे अस्थल मार्ग से यूरोप और यूरोप और जो पुर्वी देश हैं यैसे मतलब भारत की बात कर दी जाएगी चाहे एसिया के अन्न जो पुर्वी देश हैं तो उन देशों से जो व्यापार होता था वो अस्थल मार्ग से अरब देशों से हो करके होता था और चुक्टी जब कुस्तुन तुनिया पर तुर्कों का अधिकार हुआ तो यह व्यापार जो है हलाकि बहुत म्हांगा पड़ता था उपर से जो व्यापारी थे मुदstar इना और व्यापारियों की मध्यस्तता के जरुत पढ़ती थी यानि कि सबसे पहले पहले भारत से जो भी वस्तुएं होती थी भारत से वस्तुओं को खरीद करके और जो अरभ व्यापारी थे वो ले जाते थे और यहां से अरभ व्यापारीयों से फिर जो यूरोपीय व्यापारी थे वो यहां से वस्त पहुंचते काफी महंगी हो जाती थी और जब महंगी वस्तूओं को यहां पे बेचा जाएगा तो चुकि मुनाफ़ा तो स्वभाविखे की कम होगा इस स्थिती में जो यूरोपीय व्यापारित है और यहां पर तुरकों काधिकार हो गया तो फिर यहां पर जो टैक्स जो प कोज की जाए जो उनको मतलब सीधे भारत से या फिर जो भी पूर्वी देश हैं एसिया के जो भी पूर्वी देश हैं उन देशों से उनका संपर अस्थापित कर सके और चुकि यहां पर हम लोगों ने देखा कि पुनरजागरण जब हुआ तो पुनरजागरण के फलस्व लोगों के ज्ञान और विज्ञान में काफी व्रिधी हुई और उस व्रिधी के कारण नए नए अविस्कार होने शुरू हो गया यहां पर हम लोग इंपोर्टेंट एक चीज देखेंगे तेरा सो असी में एक उपकरण का अविस्कार हुआ जिसे कुतुब नुमा कहा जाता है कुतुब नुमा यह अरवों के द्वारा जो है अविस्कार किया गया था कुतुब नुमा का विकास जो है अरवों के द्वारा किया गया था और कुतुब नुमा जो है ये एक दिसा सूचक यंत्र था दिसा सूचक यंत्र यानि कि कुतुब नुमा जो है तो एक दिसा सूचक यंत्र था और इसका जो विकास था वो किसके द्वरा किया गया तो अर्वों के द्वरा किया गया और जब कुतुब नुमा का विस्कार कर ल और तेजगती से चलने वाले एक नाव विक्सित किया गया और उस नाव को कहरावल कहा जाता है कहरावल कि अगर बात की जाएगी तो यह तेज तथा हलके नाव थे मतब तेजगती से चलने वाले और हलके नाव थे जिनहें कहरावल कहा जाता था और ये विक्सित कहां किया गए था जी तो पूर्तगाल में इनका विकास किया गया पूर्तगाल में इन नाओं का निर्मार किया गया और जब इन सभी चीजों का अविस्कार हो गया इन सभी चीजों के बारे में लोगों को जानकारी प्राप्त हो गई तो उसके बाद में कु राजकुमार थे जिनका नाम था प्रिंस हेनरी नाम था या इन ही को हेनरी द नेविगेटर भी कहा जाता है हेनरी दा नेविगेटर तो प्रिंस हेनरी दा नेविगेटर जो है इन्होंने समुद्री यात्राओं काफी प्रोपसाहित किया और जो भी समुद्री यात्री थे उनको इन्होंने खास करके बहुत मतलब आर्थी क्या हर तरह से सहायता की जिसके करण की समुद्री यात्राओं में जो यूरोपीय देश के जो लोग थे वो मतलब बहुत ज़्यादा रूची लेने लगे उसके बाद में अगर इस्पेन के सब्पेक्ष में बात की जाएगी तो इस्पेन के एक राजा थे जिनको Ferdinand Ferdinand II के नाम से जानते हैं और इन ही की एक महारानी थी इस्पेन के राजा ये थे और इनकी महारानी थी जिसका नाम था इसा बेला तो इन होने क्या किया कि इन होने मतलब समुद्री यात्रा करने वाले जो यात्री थे उन यात्रियों को प्रोचाहित किया जिसके कारण समुद्रियात्रा करने के लिए लोगों का जो इंट्रेस्ट है वो उसमें बृधी हुई और लोग समुद्रियात्रा करना प्रारम किये तो इसमें सबसे पहले पहले हम लोगों ने इतना चीज़ सिखा कि 1433 एक ऐसा डेट था जिसमें कुस्तुनुतुनिया के बाद से ही योरूप के अगर साप्पेक्स में बात की जाएगी जिसे कि अगर भारत के सापेक्षम बात किया जाएगा तो यूरोपीय कंपनी खास करके जब अंग्रेजों की सता स्थापी तो उसके बात से मतलब मुखरूप से मैना जाता है कि भारत में आधुनिक योग सुरू होता है उसी तरह से अगर यूरोप के सापे यहां से यूरोप में चुकि 1453 से पहले के समय के अगर बात की जाएगी तो 1453 से पहले के अगर बात की जाएगी तो यूरोप में उस समय तक उस समय तक यूरोप में हैं शामन तवाद का विकास था समान्तवाद फोल रहा था और जब कुस्तुन तुनिया का पतन हुआ तो उसके बाद में फिर यहां पर यहां पर नइ वेवस्था शुरू है और मध्यम्वrk मजबूत मध्यमवrk का यहां व्यापारीनों का विकास हुआ एक आए 1423 में कु्स्तोणों तुनिया का पतर हुआ और तुर्कों का अधिकान हुआ फिरी बाद में यहीं से जो घटना है लोगों ने सोचने की चमता विख्सित की creativity के विकास हुआ और इसलिए इस समयकाल को पुनर जागरण के रुप में जानते हैं ठीक है उसके बाद में जो मतलब की हमने सिखा कि 1380 में जो अरब थे तो अरबों के द्वारा जो है कुतुब नुमा यानि कि एक दिशा सुचक यंत्र का विकास हुआ जिसे कुतुब नुम के द्वारा विक्सित किये गये थे ठीक है और उसके बाद में हम लोगों ने सिखा कि प्रिंस हेनरी या इन्ही को हेनरी दर नेविगेटर कहा जाता है इन्होंने और एस्पेन की राजा थे फरडिनेंट सेकेंड और वहां की महरानी थी इसा बेला इनके द्वारा जो नाव की है तो ठीक है इससे आगे हम लोग देखने का प्रयास करते हैं इससे आगे अगर देखा जाए तो सबसे पहले पहले हम लोग यह समझेंगे कि जब समुद्री यात्रा करना प्रारंब हुआ तो इस दिशा में सबसे पहला जो प्रयास था वो देखा जाए तो यहां पे ए एक नाविक थे जिनका नाम था बार्थो लोमियो डियाज तो बार्थो लोमियो डियाज ने यहां से इस मार्क से मतलब यह निकले और यहां से ऐसे होते हुए और समुदरी तट के सहारे जो समुदरी तट है उस समुदरी तट के सहारे उन्होंने सबसे पहले पहले जो फिर्तम बिंदु है यहां पे इसको हम लोग जानते हैं उत्तम आसा अंतरीप तो उत्तम आसा अंतरीप तक इन्होंने सबसे पहले-पहले पहुचने का परच किया है तो सबसे पहले-पहले कहा जाया कि उत्तम आसा अंतरीप तक पहुचने वाले सबसे प्रथम अगर यात्री की बात की जाएगी तो कौन थे तो बार्थो लोमियो बियाज बार्थो लोमियो डियाज बार्थो लोमियो डियाज जो है उन्होंने सौर्व प्रथम मतलब उत्तम आसा अंत्रिप और उत्तम आसा अंत्रिप है क्या जी तो दक्षड अफरिका साउथ अफरिका का दक्षडी बिंदु है दक्षड़ी बिंदू है जैसे अगर भारत की बात की जाएगी तो भारत का सबसे दक्षड़तम बिंदू माना जाता है इंद्रा पॉइंट को ठीक उसी तरह से यहाँ प्षूमेटी जो है देखा जाता है कि यहाँ पर मतलब की जो अफ्रीका है दक्षिड अफ्रिका तो दक्षिड अफ्रिका का सबसे दक्षिड तम बिंदू कौन सा है तो ये उत्तम आशा अंत्री PIC को Cape of Good Hope कहा जाता है ठीक है तो यहां पर पहुंचने के कार्शवर प्रतम किस ने किया था तो बार्थो लोमियो डियास ने और कब किया था तो 1488 में पूर्ती करने के लिए जो यूरूपीय व्यापारी थे वह भारत तक पहुंचने के समुद्री मार्ग के खोज करना उसमें बहुत ज्यादा उनका इंट्रेस्ट था और वह मतलब कि भारत पहुंचने के लिए समुद्री मार्ग को खोजना चाहते थे और इसी प्रयास में स सबसे पहला अगर प्रयास की बात की जाएगी तो यहीं पे देखिए यहां पे यह जो देश देख रहे हैं इसी को हम लोग पूर्तगाल करते हैं और इसके बगल में यह वाला जो देश देख रहे हैं इसको हम लोग एस्पेन करते हैं तो एस्पेन के एक नाविक थे जिनका नाम था Columbus, Columbus तो Columbus जो है, Columbus ने 1492 इस्वी में सबसे पहला प्रयास किया था भारत में पहुँचने का, चुकि प्रिथवी तो गोल है, और वो रास्ता भटक करके और निकले इधर आने के लिए, लेकिन रास्ता भटक करके और रास्ता भटक करके और वो पहुच गये अमेरिका, तो Columbus ने 1492 में किसकी खोश की थी? तो अमेरिका की खोश की थी, हलाकि उस समय तक अमेरिका के बारे में कोई नहीं जानता था, और इसलिए जिस चीज को हम लोग नहीं जानते हैं, तो उसको जब मिलेगा तो नहीं चीज बोलेंगे, और चुकि ये तो एक दुनिया का खोश ने किसका खोश किया था? तो अमेरिका का और उससे क्या नाम दिया था? नई दुनिया नाम दिया था, और यहां पे रहने वाले जो लोग थे, उन लोगों को उन्होंने रेड इंडियन कहा था, उन्होंने यहां पे रहने वाल लोगों को क्या बोला था? तो रेड इंडिय ठीक है ुसके बाद में हालाकि बाद में चलके और एक अमेरीगू वेस पुस्सी नाम की एक नाविक है और वो जब यहां पे अमेरिका पहुँचे तो sudah उनहीं के काल के एक नाविक थे जिनका नाम था वासको डी गामा तो वासको डी गामा ने अगला प्रयास किया भारत में पहुँचने का ओर वो पहले ऐसे समुद्री यूरोपीय यात्री थे पुनर जागरण के बाद में अगर बात की जाएगी तो पहले ऐसे समुद्री यात्री थे जो बहारत में पहुचने में सफल हुए उन्होंने यहां से यह रास्ता पकड़ा और इस रास्ते से चलते हुए वो सबसे पहले पहले अगर देखा जाए तो वो पहुचे दक्षड अफ्री उत्तम आसा अंतरीप पे सबसे पहले पहले यह कहां पहुचे जी तो उत्तम आसा अंतरीप पे पहुचे और उत्तम आसा अंतरीप पे पहुचने के बाद में यहां पर इनकी मुलाकात जो है वो एक भारतिये व्यापारी थे और उनका नाम था अब्दुल मजीद तो अब्दुल मजीद से इनका मुलकात हुआ और अब्दुल मजीद की सहायता से ही जो ये वासकोटी गामा जो है अब्दुल मजीद की सहायता से फिर भारत पहुँचे और भारत में सबसे पहले अगर पहुँचने की बात की जाएगी तो देखे यहां से ऐसे घूंते और जो यहां पे इस बिंदू को देख रहे हैं इसी को कहा जाता है काली कट तो जो वास्कोर्ड डिगामा सबसे पहले पहले भारत के काली कट बंदरगाः पहुंचे और काली कट के अगर राजा की बात की जाएगी तो उसमें यहां का Raja Jammorin था, कालिकट का राजा, जब Vasko DIGA में भारत आया, तो उस समय कालिकट का सासक कौन था? तो Jammorin था और Jammorin ने इसका स्वागत किया, ये भारत में पहुचने वाले प्रथम उर्रोपीय यात्री थे इसलिए इनको कहा जाता है कि वास्कूर्ट डी गैमा ने भारत की खोज किया था हलाकि एक बात हम लोग यहां पर क्लियर कर लें कि भारत जो है भारत का अगर इतिहास देखा जाए भारत में पहुँचने का कार्श किया था इसलिए इनको श्रे दिया जाता है कि वास्कूर्ट डी गैमा ने जब यहां पर आया तो जमोरिन से उन्होंने व्यापारिक अधिकार प्राप्ट किये और व्यापार करने की अनुमति लिए और उसके बाद में यहां से जब वस्तूओं को खरीद करके वासको डिगामा ने जब यहां से वस्तूओं को खरीद करके वो अपने यूरोप मिले गए और यूरोपीय बजार में जब उनको बेचा तो उन्हें 60 गुड़ा मुनाफ़ा हुआ यानि कि जितनी भी वस्तुवें खरे दी थी तो जो उनका क्रायमुल था वो क्रायमुल के अपेच्छा 60 गुणा वास्को डिगामा को यहां से मुनाफ़ा हुआ यहां की वस्तुवें को जब ये बजा में बेचा गया तो तो जब देखे इतना अधिक अगर मुनाफ़ा किसी चीज में दिखने लगे तो लोग तो स्वभाविक है क्या करशित होंगे कि बहुत ज्यादा मुनाफ़ा हो रहा है और अगर बहुत ज्यादा मुनाफ़ा हो रहा है तो बहुत सारे अन्य जो पारी थे जिनको कहा जाता है पेट्रो पेट्रो अलबरेज पेट्रो अलबरेज कैब्राल इनका नाम था और यह भारत में 1500 के पहुँचे यूरोपिय बजार में ठीक है उसके बाद में अगर बात की जाएगी तो दूसरी बार फिर से जो वास्कोडी गामा है ये दूसरी बार फिर से आये कब तो पंद्रा सव दो इस भी में और फिर से यहां पर व्यापार का फिर इसके बाद में यूरोपियों के व्यापार का ठीक है तो अभी तक हम ने क्या देखा कि भारत में जो यूरोपी व्यापारी थे भारत में यूरोपी व्यापारी तो उनमें से सबसे पहले पहले पहुचने वाले यूरोपी व्यापारी कौन थे तो पूर्तगाली थे ठीक है कौन सा प्रथम पूर्तगाली व्यापारी भार काली कट बंदरगाह में पहुंचा था केरल में इस्तित है और वहां के सासक उस समय कौन थे तो जमोरीन थे ठीक है इसके बाद में अगर बात की जाएगी तो हम लोग अब जो है भारत में एंट्री करना का प्रयास करेंगे अभी तक हम लोग विश्व के सपेक्ष में देख देख जाए और भारत के सपेक्ष में अगर बात की जाएगी तो यहां तो धे हम धान देंगे कि सब्सेरיה पहले अगर भारत के सपेक्ष में देखी जाए तो सबसे पहले पूर्त गाली आय और अभी जो है हम लोग देखने का प्रयास करेंगे कि जो भी यूरोपिये व्यापारी भारत में आए यूरोपिये देश जब भारत में आए व्यापार करने के लिए तो उनके व्यापारियों के आने का क्रम कैसा था वो समझने का प्रयास करेंगे और इस कड़ी में हम लोग देखेंगे यूरोपिये यूरोपीय कमपनियों के आगमन का क्रम देखेंगे, ठीक है? तो सबसे पहले पहले यूरोपीय कमपनियों के आगमन का क्रम देखेंगे? अब जो है, हम लोग देखने का प्रयास करेंगे, यूरोपीय कमपनियों का आगमन का क्रम यानि कि सबसे पहले पहले कौन भारतिय कमपनिय आई थी? तो जैसा कि मैंने अभी आप लोग को बताया कि सबसे पहले पहले अगर भारत में आने वाली European Company की बात की जाएगी तो सबसे पहले पहले पुर्तगाल पुर्तगाल आया था भारत में और पुर्तगालियों के भारत में आने का क्रम कौन सा है जी तो पहला है और यह 1498 में आये थे 1498 में पुर्तगाली आये थे इसके बाद में अगर देखा जाया तो भारत में आने वाले Europe Council कर्ण करनी सब्सक्राइब दोसरे नंबर में अगर तीसरा देखा जाए, तो तीसरे नमबर पे अंग्रेजों का नमबर आता है, यानि कि ब्रीटेन, तो तीसरा जो देश था भारत में आने वाला, यूरोपिये, वो कौन सा था, तो ब्रीटेन था, और ब्रीटेन कब आया था जी, तो ये आया था 16 सव इस्वी में, इ और इनके आने का जो समय था, वो था 1664, तो 1664 में कौन आया थे, फ्रेंच आया थे, तो इस तरह से ये एउरोपिये कंपनियों के आने का करम है, जिसमें सबसे पले-पले पूर्तगाल आया था, पूर्तगाल 1498 में, डच आया थे, 1595 के लगभग में आया थे, कुछ स्रोत जो हैं, कुछ जो बुक्स हैं, वो उनमें 1595 इंडिकेट किया गया, और कहीं कहीं 1595, यानि कि दोनों जो है, डेट हो सकता है, इसके बाद में, बृते इंपोर्टेंट है, जो पूछता रहता है परिक्षा में, और वो है, कि आखिर इन कंपनियों के आने का करम हो गया, आखिर इन कंपनियों की अस्थापना कब होई थी, तो आने का करम प्लस में यहाँ पर एक और चीज हम लोग देख रहे हैं, कि फैक्टरी की अस्थापना, तो फैक्टरी की अस्थापना की बात की जाएगी, तो पूर्टगाल की पहली फैक्टरी जो है, यह अस्थापित ह हुई थी पुर्तगाली कम्पनी के पुर्तगाली कम्पनी अस्थापित हुई थी पंद्रह सो तीन में और यह अस्थान था कोचीन ठीक है पंद्रह सो तीन में प्रथम पुर्तगाली कम्पनी अस्थापित हुई थी भारत में और यह फैक्टरी अस्थापित हुई थी और कहा काली कट काली कट में पूर्टगाल वास्यों ने फैक्रिय एस्ठापित करने का प्रयास किया था लेकिन वहां पे जो वहां के सासख थे जमोरीय उनके द्वारा फैक्रिकना पर रोक लगा DIDगया था और सबसे पहली अगर पूर्टगाली कंपनी के अस्थापना की बात की जाएगी तो सबसे पहली पुर्तगाली कंपनी कहां शापित की गई थी फैक्ट्री कहां स्थापित की गई थी तो वह 1503 इस्वी में कोचीन ने शापित किया था ठीक है इसके बाद में अगर बात किया जाया तो अगला नंबर आता है डच का और मसूली पटनम में अपनी पहली फैक्टरी को अस्थापित किया था उसके बाद में तीसरे नमबर पे ब्रिटेन का नमबर आता है जिसने 1608 में सूरत में सूरत में पहली फैक्टरी को अस्थापित किया हाला कि यहाँ पर भी एक चीज आप लोग समझ लिजिए कि कहीं कहीं स्थ्रोतों से पता चलता है कि इनके द्वारा अस्थापित किया गया पहला जो कमपनी था वो मसूली पतनम में अस्थापित किया गया था. तो इसको यहाँ पर clear करने जिए, 1608 हिस्वी में जहागीर से जो अनुमती लेकर के यहाँ पर अंग्रेजों के द्वारा सूरत में फैक्टरी का निर्माण प्रागांब किया गया, लेकिन बाद में जहागीर ने इस पर रोग लगा दिया गया, जिसके बाद में 1611 हिस्वी मे मसूली, मसूली पटनम में अस्थापित किया गया कंपनी को, हाला कि जो सूरत की कंपनी है, यह 1613 में पूरा हुआ, मतलब इसका निर्माण पूरा हुआ, तो इस तरह से यहाँ पे दो केस्टन बन रहे हैं, अगर पहले अगर फैक्टरी के निर्माण प्राराम करने के अग अगर पूर्ण रूप से अस्थापित, जो कि मतलब निर्माण कार्ज पूरा हो चुका, अगर उस तरह से पुछे, तो उस स्थिते में मसूली पटनम हो गया, ठीक है, इसके बाद में फ्रांस के अगर बात की जाएगी, तो फ्रांस के द्वारा 1668 इस भी में भारत में पह पूर्टगाल 1498 उसके बाद में डच 1596 में आये, उसके बाद में ब्रीटेन जो की 1600 इस भी में आये, उसके बाद में फ्रांस जो की 1664 इस भी में है, ठीक है, उसके बाद में अगर बात किया जाएगा, कि अगर कंपनी के स्थापना की बात की जाएगा, फैक्टरी के स्था पहली फैक्टरी अस्थापित किये थे मसूली पटनम में अंग्रेजों के द्वारा पहली फैक्टरी अस्थापित की गई थी सूरत में जो की 608 इस्वी में अस्थापित किया था उसके बाद में 1668 इस्वी में सूरत में फ्रेंच जो कंपनी थी या फ्रांसिसी जो कंपनी थ उसके द्वारा फैक्टरी को अस्थापने की बात करें तो एक और क्रम जानना हम लोग के लिए ज्यादा इंपोर्टेंट है और वो है कि कंपनी की अस्थापना का क्रम अगर कंपनी की अस्थापना की क्रम को देखा जाए जो कि जैसे कि पूर्टगाली कंपनी के अस्थापना का अगर बात की जाएगी तो पूर्टगाली कंपनी जो है इसकी अस्थापना जो है 1498 में हुआ था उसके बाद में दूसरे नंबर पे ब्रिटिस कंपनी जो है ब्रिटिस तो ब्रिटिस कंपनी के अस्थापना हुई थी और ये हुआ था 16 सविस्वि में जो इस्ट इंडिया कंपनी तो पुर्तगाली इस्ट इंडिया कंपनी जिसको कहा जाता था पुर्तगाली इस्ट इंडिया कंपनी को एक नाम दिया गया था और वो था इस्तादो द इंडिया कंपनी को क्या बोला गया था तो इस्तादो इस् सापना का हुई थी तो 1498 में ठीक है और इसके बाद में British East India Company जो है तो British East India Company के असापना की गई थी 16 सब इस भी में और उसके बाद में तीसरे नंबर पर अगर बात किया जाए तो तीसरे नंबर पर Dutch Company के असापना हुई थी जो किया गया था 1602 में ठीक है तो Dutch के असापना का की गई थी 1602 में असापना का किया गया था और यहां पर जो कोठी व्यापारी कोठी जो है यह 1605 में सापना की जाएगी तो यह 1602 में इस्टाबलिस होई थी ठीक है और उसके बाद में चौथे नमबर पे अगर फ्रांस की बात की जाएगी तो फ्रांस इस्ट इंडिया कंपनी जो है वो 1664 में इस्टाब्लिस की गई थी ठीक है तो इस तरीके से यह क्रम है और यहां से स्वभाविक है कि कुछ क्वेस्टन पूछ लिए जाते हैं और अच्छे रेंज के जो एक् में इनके क्रम से संबंदित क्वेस्टन पूछ जाते हैं तो इस चीज को आप लोग शिख लीजी एक बार और से रिपीट कर लेते हैं पूर्त इंडिया कंपनी का भारत में आगमन 1498 ठीक है और कंपनी के सापना 1503 कोचीन में ठीक है उसके बाद में डच की डच का भारत मे अगमन कब हुआ 1596 और इनकी पहली कंपनी कहां अस्थापित होई फैक्टरी तो 1605 इस भी में पहली फैक्टरी अस्थापित किया वैबारी कोठी मसुली पटना ठीक है उसके बाद में ब्रिटेन के अगर बात की जाएगी तो ब्रिटिस इंडिया ब्रिटिस इस्ट इंडि ठीक है उसके बाद में फ्रेंच इस इंडिया कंपनी 1664 इसमें भारत आई और 1668 में सूरत में अपनी पहली फैक्टरी जो अस्थापित किये ठीक है उसके बाद में कंपनी के स्थापना के करम देखा जाए तो सबसे पहले पहले अस्थापना हुए पुर्तिगाली इस बाद में तीसरे नंबर पर आता है डच और डच इस इंडिया कंपनी 1602 इस भी में और इसको एक और नाम दिया जाता है डच इस इंडिया कंपनी को और इससे कहा जाता है वेरिंग दे ओस्त वेरिंग दे ओस्त वेरिंग दे औस्त इंड से कमपनी प्रारंभीक तोर पे इसको विरिंग्दे औस्त इंड से कमपनी कहा जाता था जिसे बाद में यूनाइटेड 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 इस इंडिया कमपनी ओफ निदरलैंड East India Company of Neither Land कहा गया ठीक है तो जो Dutch East India Company है उसे प्रारमभिक तोर पे वरिंग दी ओस्त इंड से कमपनी कहा जाता था जो बाद में किसमें परिवर्थित हो गई तो United East India Company of Neither Land कहा गया ठीक है उसके बाद में French East India Company की अगर अस्थापना की बात की जाएगी तो 16430 में अस्थापित किया गया था ठीक है तो ये कुछ बेसिक थे जिसको हम लोगों ने सीखा अब जो है हम लोग सबसे पहले पहले भारत में यूरोपी जो भी कमपनिया आई थी उनसे संबंदित कुछ महत्पूर्ण फैक्ट को जानने का प्रयास करेंगे तो सबसे पहले पहले हम लोग पूर्तगालियों के बारे में जानने का प्रयास करते हैं यहां पर एक चीज समझना जरूरी है कि अगर भारत में जब यूरोपीय कमपनिया आई तो उनका मुख उदिस जो था वो क्या था व्यापार करना तो व्यापार करना मुख उदिस से था लेकिन यहां की परिस्थितियों को जब उन्होंने परक लिया तो उनका जो उदिस से था यहां पे इंडिया में व्यापार करने से बढ़के हो गया और उन्होंने यहां पे समराज अस्थापित करने की कोशिस की और इसी क्रम में वह और इसी क्रम में जो कि पूर्टगाली पूर्टगाल की अगर बात की जाएगी तो पूर्टगाल की पूर्टगाली इस इंडिया कंपनी जो है वो राजा के नियंत्रड में थी ठीक है राजा के नियंत्रड में तो राजा के नियंत्रड में अगर थी तो स्वभाविक है जब जब राजा का कंपनी पे नियंत्रडर है, तो भारत में समराज्य विश्तार या कंपनी के establishment के लिए जो भी अधीकारी नियूत कीये जाएंगे, वो राजा के प्रतिनिधी, राजा के प्रतिनिधी के रुप में आयेंगे और इसीलिए जब चोकि राजा के प्रतिनिधी के रुप में आ रहे हैं, तो राजा के प्रतिनिधी को वायसराय कहा जाता है, ठीक है? तो पुर्तगाल के द्वारा जो भी यहां पर अधिकारी निउक्त किये गए, जो भी गवर्नर निउक्त किये गए, उन्हें क्या बोला गया? वाईसराय, और इस करम में अगर देखा जाये, तो सबसी पहला जो वाईसराय निउक्त किया गया, उसको हम लोग इसके बारे में अगर important fact देखा जाए तो यह क्या था जी, तो सबसे पहला यह प्रथम वाइसराय था, प्रथम पूर्थगाली वाइसराय था, ठीक है, प्रथम पूर्थगाली वाइसराय था, और इसके द्वारा एक बहुत ही महत्पूर्ण निती चलाई गए थी, जिसे blue water policy कहा जाता है, blue water policy, ठीक है, या इसी को सांत जल की निती कहते हैं, इसी को क्या बोलते हैं जी, तो सांत जल की निती, तो इस चीज को सबसे पहले-पहले हम लोग समझने का प्रयास करेंगे, कि सांत जल की निती या blue water policy क्या थी, तो उसको थोड़ा सा समझ लीजिए, blue water policy जो है, वो हिंद महा हिसकी नीति थी एक काधिकार हो वो कि इसके हैंड में रहे तो पुर्तगाल के नियंत्रड में रहे पुर्तगाल के हैंड में रहे और इसको आगे बढ़ाने के लिए इन्होंने ये नीति को शुरु किया था जिसे blue water policy या सांत जल की नीति कहा जाता है ठीक है तो ये इनके इनसे संबंदित important fact था हलाकि इनको मतलब इनके समय में पूर्टगाली समराज का भारत में कोई ज़्यादा विस्तार वेगर नहीं हुआ था बस ये दो चीजों के कारण ये important थे ठीक है दूसरे नमबर पर अगर देखा जाय तो फ्रांसिसको डी अलमीडा के बाद में दूसरे नमबर पर आने वाले गवर्नर जो है उनको उनका नाम था अलबु कर्क अल्बू कर्ग तो अल्बू कर्ग जो है इनकी नियुक्ती भारत में 1509 में हुई थी और ये भारत में रहे थे 1515 इस भी तर ठीक है और इनके द्वारा बहुत ही महत्पुन कार्श किये गए थे युरोप में पुर्तगाली कमपनी की समराज विस्तार से समबंदित यहां पे बहुत ही महत्पुन कार्श किये थे अल्बू कर्ग के द्वारा इनके द्वारा सबसे पहला अगर देखा जाए तो अल्बुकर्क जो है इनको पूर्टगाली समराज का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है जो अल्बुकर्क हैं अल्बुकर्क को भारत में पूर्टगाली समराज का वास्तविक संस्थापक कहा जा सकता है उसके बाद में अगर देखा जाया तो इनको ने भारत में जो है मतलब की ब्लू वाटर पॉलिसी को समाप किया था ये पूर्टगाली समराज के वास्तविक संस्थापक थे और जो यहाँ पे ब्लू वाटर पॉलिसी स्टार्ट किये थे अल्मीडा उस ब्लू वाटर पॉलिसी को समाप्त किया इन्होंने क्या किया था जी तो ब्लू वाटर पॉलिसी को समाप्त किया और उसके बाद में एक निती चलाएगी थी और इन्होंने सबसे ज़्यादा जो है भारतिये इस्त्रियों से विवाह पर बल दिया ठीक है तो अलबुकर्क जो है अलबुकर्क ने यहां पर पूर्तगाली सामराज्य का इनको वास्तिविक संस्थापक कहा जाता है क्योंकि इनके नियुक्ति की ठीक एक साल बाद 1510 में इन्होंने गोवा पर अधिकार किया और ये गोवा पर अधिकार किस से छीन करके किये थे तो इन्होंने हराया था बीजापूर के सासक थे जिनका नाम था यूसुफ अधिल साह तो बीजापूर के सासक यूसुफ अधिल साह को पराजित करके और उनसे गोवा को छीनने का जो स्रे दिया जाता है यूसुफ अधिल साह को पराजित करके और उनसे गोवा को छीनना था और गोवा को अपने अधिकार शेत्र में पूर्तगाली अधिकार शेत्र में लाया था ठीक है तो इसके कारण यह important है उसके बाद में अगर देखा जाए तो इन दोनों के अत्रीक्त जितने भी पूर्तगाली गवर्णर भारत में नियुक्त हुए उसमें अगला अगर नंबर देखा जाए तो अगला नंबर जो है वो आता है नीनो डी कुनहा ठीक है के बारे में अगर देखा जाए तो यह भारत में नियुक्त होने बाले 9 वाइसराय थे ठीक है यह भारत में नियुक्त होने बाले कौन वाइसराय थे तो 9 वाइसराय थे और इनके बारे में सबसे important अगर कोई चीज देखा जाए तो इन्होंने अपनी राजधानी को कोचीन कोचीन से गोवा गोवा राजधानी अस्थनांतरित किया जो राजधानी था राजधानी को कहां से कहां सापित किया तो कोचीन से गोवा को मतलब राजधानी बनाया ठीक है उसके बाद में अगर देखा जाया तो इन्हों ने गुजरात के सासक थे जिनका नाम था बहादुर शाह तो बहादुर साह की हत्या किये थे इन्होंने क्या किया था तो गुजरात के सासक बहादुर शाह की हत्या की थी धोके से किया गया था हला कि जहाज पे बुला करके और उनको जहाज पे मुतलब उनकी हत्या कर दी गई थी ठीक है तो ये भी कब किया गया था तो नीनोडी कुनहा के समय में किया गया था और उसक इसको दिया जाता है नीनोडी कुनहा को ठीक है उसके बाद में अगर देखा जाए तो इनके द्वारा दो बहुत ही इंपोर्टेंट अधिपत्य जमाए गये थे जिनमें एक था बसीन और बसीन पर इन्होंने 1534 में अधिकार किया था हाला कि नीनोडी कुनहा जो है 1529 से लेक ठीक है अरतिस तक रहे थे और इन्होंने बसीन पर 1534 में तथा तथा पंदर रसो चौतिस में पसीन और उसके बाद में एक और जगा था जिसे दीव पर अधिकार किये थे 1535 में 1535 में किसके अधिकार किये थे तो दीव पर दिव पर अधिकार किया था तो इसके कारण इनको मतलब पूर्तगाली गवर्णर की स्रेडी में बहुत ही मतलब की important है ये भी इनके समय में बहुत अच्छे खासे समराज ये विस्तार किये गए थे पूर्तगाली समराज जखा तो इस तरीके से सबसे पहला अगर देखा जाया तो निनो डिग कुनहा के समय में अगर देखा जाया तो ये न castle आयए थे उसके बाद में इनोंने अग्ला जो कार्श क्या ताओ क्या था ठीक है और उसके बाद मैं बसीन पर इन्होंने 1534 में अधिकार किया और दिव पर 1535 में अधिकार किया था ठीक है तो ये जो है इनके द्वारा किये गए मत्पूर्ण कार्ज थे इनके समय में एक और मत्पूर्ण अगर देखा जाये तो इन्होंने सेंट टो में सेंट टोमे तथा हुगली, सेंट टोमे तथा हुगली पर इन्होंने अधिकार किया था, हुगली पर अधिकार मतलब हुगली में बस्तियां बसाई थी, हुगली में बस्तियां बसाई, हुगली में बस्तियां बसाई, हुगली में बस्ति बसाने का और सेंट टोमे में बस्ति बसाने का जो स्रे दिया जाता है वो भी नीनोडिकुना को और इस हुगली में जो बस्ती बसाई गई थी पुर्तगालियों के द्वारा तो उस बस्ती को खाली कराने का जो स्रे दिया जाता है वो है साह जहां ठीक है तो साह जहां ने इस बस्ती को खाली कराया था और कब कराय तो साह जहाने इस बस्ती को 1632 इस वी में खाली कराया था ठीक है, 1632 में साह जहाने हुगली को, हुगली में जो भी बस्तियां बसाई वे थी, उस बस्ती को खाली कराया था, ठीक है, तो ये निनो डिकुना से संबंधित जो important facts थे, वो हम लोगों ने जान लिया, ठीक है, अब मतलब यहां पे हम लोग सीखने का प्रयास करेंगे कि जो भी मतलब पूर्टगाली भारत में आये और भारत में उन्होंने अपना समराज विस्तार इस तरीके से किया ठीक है उसके बाद में पूर्टगालियों के द्वारा किये गए कुछ मतलब कार्श को हम लोग यहां पे सीखने का प्रयास करेंगे ठीक है और पूर्टगालियों के द्वारा भारत में किये गए अगर कार्ष को देखा जाए तो इन्हों ने एक नई विवस्था को सुरू किया गया था जिसे कॉर्टेज कॉर्टेज विवस्था कहा जाता है कॉर्टेज विवस्था और कॉर्टेज विवस्था की अगर बात की जाएगी तो cottage व्यवस्था जो है यह एक प्रकार का license था ठीक है यह क्या था cottage व्यवस्था तो cottage व्यवस्था जो है एक प्रकार का license था जो किसको दिया जाता था तो जो भी देश एसिया से मतलब एसियाई देसो से व्यापार एसियाई देसों से मतलब हिंद महासागर्षे होते हुए एसियाई देसों से अगर व्यापार करना होता था तो व्यापार करने के लिए पूर्तिगाली जो थे वो क्या जारी करते थे कोर्टेज जारी करते थे और कोर्टेज जो है एक प्रकार का लाइसेंस होता था ठीक ना तो ये इंपोर्टेच चीज है और इसके बाद में देखा जायो तो कोटेज को स्विकार करने वाले प्रथम मुगल शासक की बात की जाएगी तो प्रथम मुगल सासक तो प्रथम मुगल सासक थे कॉर्टेज व्यवस्था को स्विकार करने वाले वो थे अकबर ठीक है यानि कि अकबर ने सबसे पहले पहले कॉर्टेज व्यवस्था को स्विकार किया था ठीक है उसके बाद में अगर देखा जाए तो पूर्तकालियों ने कुछ नई चीज नाव का निर्माड इनोने परारम किया था मन्तलब अच्छी तरह की अच्छी क्वाइटी की नाव को निर्माड करने का जो सीर、 दिया जाता है भारतं वह वह भी किसको दिया जाता है तो पुर्त गालियों को अलू तमाटर अननास इस सबी चीज़ों की खेती सबसे पले-फले तंबाकु की खेती और भी कुछ थे जिनकी खेती उन्हों ने प्रै रетров किया थे इन सभी चीज्व की खेती प्रारम किये थे ठेक है तो पुर्द्डगाइल पुर्तगाली के दिवरा किये इंपोर्टेंट अगर कांड है कि इनको ने क्या किया था तो सबसे न से ऑले-बरे तो भारफ में कॉर्ट इफेस्टा को इनको अनको और cottage विवस्ता क्या था? तो cottage एक प्रकार का license होता था जो ACI देसों से हिंद महासागर्षे होते हुए व्यापार करने के लिए जो व्यापारिक जहाज होते थे उनको जारी किया जाता था ठीक है? उसके बाद में यहाँ पे cottage विवस्ता से संबंदित एक बहुत important fact कि cottage विवस के बाद में अगर उनके द्वारा और भी किये गए महतपुण कार्ज देखना है तो भारत में printing price को सुरू करने का जो स्रेय दिया जाता है वो किसको दिया जाता है? पुर्तगालियों को ठीक है? भारत में नाव अच्छी quality के नाव को निर्माड करने या जहाज को पुर्तगालियों को दिया जाता है अब यहां पे पुर्तगालियों से संबंधित एक और important चीज यहां तब पुर्तगालियों का समराज जो है सही तरीके से चल रहा था इसके बाद में क्या हुआ कि जैसा कि मैप में मैंने दिखाया था कि पुर्तगाल और एस्पेन ये दोनों जो देश हैं वो एक दूसरे से सटे हुए थे और फिर क्या हुआ कि कालांतर में पुर्तगाल का एस्पेन में विले हो गया ठेक? तो पुर्तगाल का जब एस्पेन अपनाई और फिर इन्होंने धीरे-धीरे उसमें रूची लेना कम कर दिया जिसके कारण की इनका फिर ज्यादा मतलब विकास जो है भारत में नहीं हो पाया ठेक और एक बहुत ही इंपोर्टेंट सीज है जो पुर्तगालियों से संबंदित है इनकी एक राजकुमारी थी जिनका नाम था चाल्स सेकेंड तो चाल्स सेकेंड से कैथरिन का विवाह हुआ और इस विवाह में विवाह हुआ था ये कहां के थे जी तो अंग्रेज थे और ये क्या थी तो पुर्तगाली थी पुर्तगाली राजकुमारी थी और ये अंग्रेज राजकुमार थे ठीक है तो इन दोनों का विवाह हुआ और इस विवाह में इस विवाह में बंबई जो है बंबई जिसके की पुर्तगालियों का अधिकार था तो बंबई को दहेज में दिया गया था बंबई को क्या कि तो यहां तक पुर्तेगालियों के बारे में important facts जो थे हम लोगों देख लिया, अब थोड़ा सा आज के lecture में हम लोग प्रयास करेंगे कि डच से संबन दित, जो कि अगला नंबर जो है भारत में आने वाले यूरोपीय व्यापारियों का तो वो डच का आता है, ठीक है, तो ज किस तरह से उनका मतलब की विस्तार हुआ, या फिर किस तरह से वो यहां पर establish किये और कैसे उनका पतर हुआ, उस चीश को हम लोग समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है, तो अगला नंबर जो है, हम लोगों ने जैसे देखा था, कि अगला नंबर जो है, वो किसका था, डच क कॉर्नेलियस, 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 डी हाउट मैन, कॉर्नेलियस डी हाउट मैन, तो कॉर्नेलियस डी हाउट मैन एक डच नाविक थे, डच व्यापारी थे, और इनके नेत्रित्व में, कॉर्नेलियस डी हाउट मैन के नेत्रित्व में, सबसे पहले पहले जो है, ड वर्च भारत में नहीं आय थे इन्होंने सबसे पहले-पहले अधिकार किया था सबसे पहले-पहले इनका व्यापार जो है वो शुरू हुआ था सुमात्रा से यानि कि इंडोनेसियाई एक द्विप है और वहां से मतलब इनका व्यापार सबसे पहले-पहले प्रारम हुआ था और यहां से उन्होंने सबसे पहले पहले मसाले का व्यापार यानि कि इंडोनेसिया जो है इंडोनेसिया सबसे पहला जो इनका व्यापारिक संबंध अस्थापित हुआ था डचो का वो हुआ था इंडोनेसिया से ठीक है उसके बाद में ये भारत में आने का अगर देखा जाया तो ये लगभग लगभग 1595 के लगभग में आते तो भारत में आने का जो समय इनका था 1595 में ये भारत है ठीक और इंडोनेसिया से प्रारमभीक तोर पे डच जो है वो इंडोनेसिया से मसालों का व्यापार करते थे ठीक है इंडोनेसिया से इन्होंने किसीज का व्यापार किया था तो मसालों का व्यापार कर रहे थे और उसके बाद में क्या हुआ कि फिर धीरे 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 इनका जो आगमन है वो भारत की तरफ हुआ ठेक और सबसे पहले पहले ये 1596 में भारत में आए और चुकि इनको हम लोगों ने देखा कि इनका मुख जो व्यापारिक केंद्र था वो कहां पे था तो इंडोनेसिया में मुख व्यापारिक केंद्र होने के कारण जो है इनके अधिकांस अगर हम लोग भारत में फैक्ट्रियों को देखेंगे कि भारत में डच फैक्ट्रियां जो अस्थापित की गई थी तो वह देखेंगे कि भारत के पुर्वीत तट जो है तो पुर्वीत तट पे इनके तो पिछले मतलब हम लोग जब देख रहे थे, तो उससमें हम लोगों ने देखा था, कि 1605 में इनकी पहली फैक्टरी जो है, वो अस्थापीत की गई थी, सबसे पहली इनकी फैक्टरी का वस्थापीत की गई थी, तो 605 में और ये अस्थापीत किया गया था तो मसूली पटनम में अस्थापीत किया गया था थीक है उसके बाद में अगर देखा जाए तो डचों के बारे में एक और important चीज कि इनके द्वारा भारत में अस्थापीत जो factory है भारत में अस्थापीत अगर factory की बात की जाएगी डचों की तो उसमें यह इसलिए important हो जाता है कि अगर बिहार के अगर बात की जाएगी तो बिहार में भी इनके द्वारा factory अस्थापीत की गई थी बिहार में इनका पटना में factory अस्थापीत किया गया था ठीक है तो इनके द्वारा अस्थापीत factory के अगर बात की जाएगी तो इनके द्वारा एक जगा है जिस मतलब सूरत सूरत में इनके द्वारा factory अस्थापीत कराईकल में अपनी फैक्टरिय अस्थापित की थी उसके बाद में ये पटना में अस्थापित किये थे और देखा जाये तो कासीम कासिं में भिंड का से तुई इमके द्वारा भारत में अस्थापित मुख्य जो फना है अब यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे कि चुकि यह मसालों का वया पार दिसींड नहीं झा今日 कि भिः widely बहुत ही इंपोर्टेंट है कि भारतिये सुति वस्त्र अगर भारतिये सुति वस्त्र का व्यापार अगर देखा जाए तो भारतिये सुति वस्त्र का व्यापार डचों के द्वारा प्रारम किया था यूरोप में ठीक ना भारतिये सुति वस्त्रों को यूरोपिये बजार मे अगर पहचान दिलाने की बात की जाएगी तो भारती सुति वस्तरों को यूरोपी बाजार में पहचान दिलाने का कार्ज सरप्रथम डचो ने किया था ठीक है तो ये इनसे संबंदित महतफुन फैक्ट थे और ये मसालों का व्यापार किसे करते थे तो इंडोनेसिया से करते सुति वस्तर का दियोग ये सूति वस्तर का व्यापार है वो करते थे भारत से ठीक है और अगर पूर्तगालियों का देखा जाया तो पूर्तगालियों ने भारत से अगर ज्यादा मुतलब की प्रचलित है और भारत के मसालों को अगर यूरोपिय बजार में अगर पहशान दिलाने के बात की जाएगी तो उसका स्रे पूर्टगालियों को दिया जाता है ठीक है और अगर अगर भारती सुति वस्त्र को यूरोपिय बजार में अगर पहशान दिलान कंपनी थी ने मतलब की 1669 में उनका अंग्रेजू के साथ एक युद्ध हुआ था जिसे वेदह का युदह कहाता है वेदह का युदह और इस वेदह के युदह के बाद ही यहाँ पे डचों का पतन अरंभ हो गया चुकि वेदह के युद्ध में अंग्रेजू से उनका ये युद्ध हुआ था 1669 में और इस युद्ध में अंग्रेजों से उनको पराजाय का समना करना पड़ा था और ये युद्ध जो है इसने decide कर दिया था कि भारत में जो Dutch company है वो survive नहीं कर सकती है और उसके बाद से Dutch company का भारत में पतन हो गया ठीक है तो यहां तक आज हम लोग देख लिए इसके बाद का जो लेक्चर है वो हम लोग आगे देखेंगे और कल हम लोग सीखेंगे कि भारत में फ्रांसिसी company का मतलब आगमन और अंग्रेज company का आगमन और उसके बाद में उन दोनों की बीच में जो युद्ध हुए थे जिनको हम लोग करनाटक युद्ध के रुप में जानते हैं तो उसके बारे में कर हम लोग समझने का प्रयास करेंगे तब तक के लिए आप लोग पढ़ाई को continue रखिए और आपने अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो please subscribe कर दीजिएगा ठीक है जिससे कि आप लोगों को हमारे अगले जो भी lectures होंगे वो आपको उसका notification मिलते रहे ठीक है